नहाने से पहले पानी में मिलाकर लगाओ, जितने लंबे बाल चाहो उतने लंबे पाओ, वो भी गारंटी के साथ। दोस्तों, इससे आसान नुस्खा आपको पूरे इंटरनेट पर कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि ये नुस्खा आजमाया हुआ है, बालों की Growth के लिए बहुत ही बेहतरीन तरीका है। लेकिन इसे बनाने का तरीका आपको पता होना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं इसे बनाना कैसे है। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर ले रखा है दोस्तों मेथी के बीज। जी हाँ दोस्तों, मेथी के बीज का यूज करने से आपके बालों की Growth बहुत ही अच्छी होगी, क्योंकि इसमें विटामिन और प्रोटीन होता है जो बालों को हेल्दी रखने के साथ साथ लंबा करने में भी मदद करता है। इसके अलावा मेथी के बीजों में आयरन की अच्छी मात्रा होती है जो कि ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाती है स्कैल्प के और बालों को अंदर से मजबूत बनाती है। साथ ही साथ रूसी जैसी समस्या को भी खत्म करती है ये मेथी। बालों के लिए मेथी हमेशा से ही बहुत ही फायदेमंद रही है। मेथी में ऐसे ऐसे गुण होते हैं जो आपके बालों की लेंथ को बढ़ाने के लिए साथ ही साथ बालों को तेजी से घना करने में भी मदद करते हैं। अगर आप बालों के झड़ने से बिल्कुल परेशान हो चुके हैं तो आप मेथी के बीज का यूज जरूर करिएगा। बहुत ही आसान सा नुस्खा है दोस्तों। अब आपको इस मेथी के बीज में एक गिलास पानी को ऐड कर देना है। पानी आपको बहुत ही ज़रूरी है, पानी इस नुस्खे के लिए सबसे ज़रूरी है, क्योंकि जो भी न्यूट्रिएंट्स होंगे वो पानी में ही आपको लाने हैं और पानी का ही आपको यूज करना है, लेकिन सही तरीके से। जी हाँ दोस्तों, तरीका अगर आपको पता है सही तरीका बालों पर इसे यूज करने का, तभी आपके बालों की Growth अच्छी हो सकती है। नेक्स्ट आपको एक बर्तन लेना है और उसमें मेथी के बीज और पानी को डाल देना है दोस्तों। इसे आपको अब गैस पे रख देना है और कम से कम 10 मिनट तक आपको इसे मीडियम फ्लेम पर उबालना है। थोड़ा सा आप चम्मच से भी चलाते रहें ताकि मेथी के बीज नीचे बर्तन में ना लगें और इसे चम्मच से चलाते रहें। जब आप इसे उबालेंगे तो इसके जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं, मेथी के जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं, वो आसानी से पानी में आ जाएंगे और आप अपने बालों पर इसका यूज कर पाएंगे दोस्तों। बहुत ही आसान तरीका है ये। मेथी में जो पोटेशियम होते हैं, जो निकोटिनिक एसिड होते हैं, वो इसे बॉयल करने से आसानी से निकल जाते हैं। तो हमें उन्हीं न्यूट्रिएंट्स का यूज करना है और वो निकल कर आएंगे कहाँ? इसी पानी में। तो पानी से अपने बालों को जब आप वॉश करेंगे तरीके से, सही तरीके से, सही समय से, और कितने दिन यूज करना है ये भी आपको जानना बेहद ज़रूरी है, तो आपके बालों की Growth बहुत ही तेज होगी। नेक्स्ट आपको इसे गैस से उतार लेना है और ठंडा होने के लिए रख देना है दोस्तों। जब ये ठंडा हो जाए तभी आपको इसका यूज करना है। हल्का सा गुनगुना रहे तब भी आप इसका यूज कर सकते हैं और अगर ठंडा रहे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको एक कटोरी में चाय छन्नी लगा के इसे निकाल लेना है। देख पा रहे होंगे अभी भी इसमें से भाप निकल रहा है क्योंकि अभी भी थोड़ा सा गर्म ही है। दोस्तों आपको इसे यूज कैसे करना है तरीका जरूर जान लीजिएगा, क्योंकि हमें इसमें कुछ और चीज़ों को ऐड करना होगा। अगर आपके स्कैल्प में रूसी है तो, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके स्कैल्प में रूसी है तभी आप उस चीज़ को यूज करिएगा, वरना कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट आपको यूज करना है दोस्तों नींबू का। नींबू में विटामिन सी, विटामिन बी और फास्फोरस भरपूर मात्रा में होता है, जो बालों की सेहत के लिए सबसे अच्छा है। यह बालों को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाता है और बालों को तेजी से घना करता है। नींबू न केवल बालों को झड़ने से रोकता है, बल्कि बालों से जुड़ी सभी समस्याओं को भी खत्म कर देता है ये नींबू। आपको आधे नींबू को लेना है दोस्तों इस नुस्खे के लिए, आपको पूरे नींबू की ज़रूरत नहीं है और आपको चम्मच में नींबू के रस को निकाल लेना है। अभी आप देख पाएंगे कि जब हम इस रस को इसमें डाल रहे हैं तो पानी का कलर कितनी आसानी से चेंज हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अभी तक येलो था, अब ये देखिए बिल्कुल वाइट हो चुका है, क्योंकि नींबू बहुत ही शक्तिशाली होता है बालों के लिए। तो अगर आपके स्कैल्प में रूसी है तो आप इस नींबू को यूज कर सकते हैं, वरना कोई ज़रूरी नहीं है। आप नॉर्मली मेथी के पानी को भी यूज कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए जानते हैं अब इसे यूज कैसे करना है, लगाना कैसे है अपने बालों पर। तो सबसे पहले अगर आप नींबू इसमें डाल रहे हैं तो आपको सप्ताह में एक दिन यूज करना है, और अगर आपने इसमें नींबू नहीं यूज किया है तो सप्ताह में दो से तीन दिन आप इस नुस्खे का यूज कर सकती हैं। सुबह नहाने से पहले अपने गीले बालों में इसे लगाना है। बालों को सादे पानी से गीला कर लेना है। उसके बाद अपने बालों में इसे लगाकर कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देना है। फिर अपने बालों को वॉश कर लेना है शैम्पू से। केवल इतना सा काम है, इतने में ही आपके बालों की Growth बहुत ही अच्छी होगी। तो ट्राई करिए और कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपके बालों पर कितना फर्क पड़ा।